इस बार विधानसभा के गेट पर सामूहिक आत्मदाह करेंगे।
और जो छात्र के साथ राजनीति करेगा वो आने वाला विधानसभा में खाई पर गिरेगा।
सरकार किस लिए? लोकतंत्र क्यों होता है? लोग का जान मारने के लिए होता है।
अब हमारे पास करो या मरो की स्थिति हो गई है, हमारे पास अब कोई विकल्प नहीं है।
या हिलाना उलाना नहीं है, सरकार को उखाड़ के फेंक देंगे। और विजय चौधरी से सीधा सीधा आमना सामना है।
और प्रशासन उठाकर जेल में बंद कर देती है, तो सरकार कैसे मानेगी, कैसे उनकी बात को सुनेगी?
जो बजट सत्र चलने जा रहा है उसको चलने नहीं देंगे, हम लोग विधानसभा गेट तक पहुंचेंगे।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए हमारे पीछे आप देख सकते हैं कि STET अभ्यर्थी हैं जो कि कुछ ऐलान करने वाले हैं। लगातार आप लोग लाठी खाते आए, जेल भी गए, आत्मदाह की कोशिश भी किए, अब क्या करने वाले हैं?
अब क्या करने वाले हैं? बजट सत्र चालू होने वाला है ना, इसमें कड़े अपना संदेश जो है सरकार तक पहुंचाने के लिए हम लोग सामूहिक आत्मदाह करेंगे, सामूहिक आत्मदाह करेंगे, क्योंकि सरकार नहीं सुनती है ऐसे।
सामूहिक आत्मदाह।
हम लोग को जो है कि उस दिन आत्मदाह, आत्मदाह करने शिक्षा मंत्री के पर गए थे, हम लोग आत्मदाह करने नहीं गए थे, हम लोग मिलने गए थे, लेकिन वो मिलते ही नहीं है, इसलिए लोग मजबूरन हम लोग आत्मदाह करने का प्रयास करना पड़ा, लेकिन उसमें भी रोक दिया गया और प्रशासन उठाकर जेल में बंद कर देती है। तो सरकार कैसे मानेगी, कैसे उनकी बात को सुनेगी? इसलिए अब हम लोग सामूहिक करेंगे। हम लोग तीस हजार छह सौ पचहत्तर अभ्यर्थी है और हम लोग सामूहिक आत्मदाह करेंगे तभी सरकार सुनेगी हमारी बात को।
चलिए आप बताइए,
जी अभी
इनसे सहमत हैं आप?
हम देखिए पिछले बार भी जो समूह अनिल जी आत्मदाह किए थे वो सरकार की नाकामियों के वजह से, मानसिक प्रेशर की वजह से इन, इनको आत्मदाह करना पड़ा। फिर भी सरकार जो है स्पष्टजनक जवाब नहीं दी, हमारे प्रतिनिधियों से वार्ता नहीं की, शिक्षा मंत्री का स्टेट नोटिफिकेशन के पक्ष में या स्टेट मेरिट के पक्ष में अभी तक कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। उल्टा उन्होंने दोबारा बोल दिया है कि merit is equal to not merit. हम लोग फिर से मतलब कि वही फिर से अपना
विधानसभा में आवाज उठेगा, अब ये कह रहे हैं।
विधानसभा 25 फरवरी से चलने वाला है। हम लोग विधानसभा गेट पर इस बार विधान बिल्कुल विधान
गेट पर आपको मालूम है ना कि वहां पे जाना अलाउ नहीं रहता है।
अलाउ नहीं रहता है, फिर भी हम लोग जाएंगे, क्योंकि अब हमारे पास करो या मरो की स्थिति हो गई है, हमारे पास अब कोई विकल्प नहीं है। शिक्षा मंत्री जी संवेदनहीन हो चुके हैं, मुख्यमंत्री जी का अब तक कोई बयान आ नहीं रहा है। उनके राज्य में छात्र आत्मदाह करने को मजबूर हो रहे हैं, फिर भी वो कान में रुई डालकर सोए हुए हैं। तब हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, हम लोग सामूहिक आत्मदाह करेंगे। उसके लिए पूरे बिहार के आम STET मेरिट अभ्यर्थियों को कॉल करेंगे और वो आएंगे और बड़ी गोलबंदी के साथ हम लोग विधानसभा गेट पर जुटेंगे। तब इन
चलिए ये कह रहे हैं आपके साथी कि गेट पे चले जाएंगे विधानसभा के।
बिल्कुल चले जाएंगे। हम लोग थक हार चुके हैं। आपने छह महीना से देखा, हम लोग गर्दनी बाग में लाठी खाए हैं, कई बार खाए हैं। सचिवालय के अंदर शिक्षा विभाग में बैठे अधिकारियों से बात किया, घर में बैठकर Twitter कैंपेन चलाया, करोड़ों लाखों में ट्वीट चलाया। अब हम लोग जो बजट सत्र चलने जा रहा है उसको चलने नहीं देंगे, हम लोग विधानसभा गेट तक पहुंचेंगे।
विधानसभा गेट, शिक्षा मंत्री के आवास के बाहर जो आप किए, क्या अंदाजा, क्या हुआ आपको मालूम होगा?
जो कुछ भी हुआ ये सिर्फ इसलिए आत्मदाह का मैंने प्रयास किया कि सरकार सरकारी विज्ञापन संख्या पीआर तीन सौ तिहत्तर ओब्लिक दो हजार उन्नीस STET का विज्ञापन के चयन की प्रक्रिया में परीक्षा परिणाम के बाद परिवर्तन कर रही है। सरकार ये परिवर्तन न करे, सरकार असंवैधानिक काम न करे, वरना अभी तो हमने प्रयास किया था लेकिन पुलिस ने रोका है। इस बार विधानसभा के गेट पर सामूहिक आत्मदाह करेंगे और क्रांति की सब तीस हजार छह सौ पचहत्तर अभ्यर्थी हम लोग हैं और ये क्रांति की शुरुआत होगी, एक युद्ध की शुरुआत होगी और आर पार की लड़ाई होगी।
सामूहिक आत्मदाह मतलब कितने लोग रहेंगे वहां पे?
सरकार या तो विज्ञापन का पालन करवाए, सरकार या तो संविधान का पालन करवाए, पीआर तीन सौ तिहत्तर ओब्लिक दो हजार उन्नीस का सरकार पालन करवाए, परीक्षा परिणाम के बाद विज्ञापन के चयन की प्रक्रिया में बदलाव नहीं हो सकता।
तो आपको क्यों लग रहा है कि विधानसभा जाएंगे तो आपका हो जाएगा? आपको मालूम होना चाहिए कि वहां पे पुलिस प्रशासन रहती है।
हम अपनी बात को दुनिया के सामने रखना चाहते हैं, हिंदुस्तान और बिहार के आवाम के सामने रखना चाहते हैं कि बिहार की सरकार विज्ञापन के चयन की प्रक्रिया में परीक्षा परिणाम के बाद बदलाव कर रही है और हम लोग आत्मदाह करेंगे। सरकार इजाजत दे और नहीं तो लागू करे विज्ञापन को, संविधान को लागू करे। अब अगर नहीं किया तो आत्मदाह के साथ साथ गृह युद्ध होगा, क्रांति की शुरुआत होगी।
एक अभ्यर्थी ने, एक अभ्यर्थी ने प्रयास किया था तो पूरा बिहार हिल गया था। जब आपने प्रयास किया था तो पूरा बिहार हिल गया कि किसी,
यही तो यह हिलाना उलाना नहीं है, सरकार को उखाड़ के फेंक देंगे। और विजय चौधरी से सीधा सीधा आमना सामना है। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करता हूं कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी को अविलंब बर्खास्त किया जाए और संवैधानिक काम कर रहे हैं। सरकार व्हाइट पेपर लाए कि आखिर STET 2019 के विज्ञापन को क्यों बदला जा रहा है चयन की प्रक्रिया को, पहली बात। और दूसरी बात यह है,
आपको नहीं लग रहा कि यह चीज गलत है कि आप लोग एक ही साथ अगर आत्मदाह करें तो ये गलत है?
गलत है, इससे ज्यादा गलत विज्ञापन की अवहेलना करना है, संविधान की अवहेलना करना है। और हम लोग आत्मदाह करेंगे और शिक्षा विभाग के अधिकारियों पर कड़ी कार्रवाई की जाए। और माननीय मुख्यमंत्री जी, आपकी साख खराब हो रही है, हमारी आवाज को कोई दबा नहीं पाएगा। आंदोलन से निकले हैं ना आप, तो हम ही आप ही के जैसे हैं, आप ही के जितना पढ़े लिखे हैं। विजय कुमार चौधरी तो अनुकंपा के आदमी है। हम लोग देखते हैं कितनी कुव्वत है किसमें। हमारा विज्ञापन कोई बदल नहीं सकता।
चलिए आप, हाँ,
अगर विज्ञापन में परिवर्तन हुआ तो कंपनसेशन देना पड़ेगा और 10-10 करोड़ का कंपनसेशन का प्रावधान करे और यह क्रांति की शुरुआत होगी। और आपके चैनल के जरिए मैं सभी तीस हजार छह सौ पचहत्तर अभ्यर्थियों से यह आह्वान करता हूं कि मेरे साथियों, ये विधानसभा सत्र के दौरान होगा और
कब होने वाला है ये? पच्चीस,
25 के बाद कभी भी,
25 फरवरी के बाद ही होगा और ये हम अगले एक से
पच्चीस फरवरी के बाद।
25 फरवरी के बाद हम लोग तारीख तय कर लेंगे।
दो दिन में कर देंगे। पहला आपको ये मैसेज पहुंचाना है पूरे देश और दुनिया में कि बिहार में लोकतांत्रिक देश में संविधान की अवहेलना हो रही है, इसलिए बिहार के नौजवान आत्मदाह करने जा रहे हैं।
शिक्षा मंत्री
आप बताइए, आप करेंगे मतलब कि पीछे नहीं हटेंगे आप लोग?
पीछे काहे के लिए हटेंगे हम लोग? तो आत्मदाह क्या है, उससे घर में घुस के हम लोग अभी हंगामा करने वाले हैं। जितने शिक्षा मंत्री घर में सर, घर में घुस हम लोग तो वो पहले से उसको सूचना मिल गया था खुफिया विभाग उसके द्वारा, और वो क्या पुलिस पर ठेल दिया था।
किसके घर में? तो गए तो थे आप लोग आवाज पे। हाँ,
फिर भी हम लोग जहां तक हुआ वहां तक तो उसको
तो आपको ये सब गलत नहीं लग रहा कि विधानसभा के गेट पे जाना, आत्मदाह करना, ये गलत नहीं है?
सर गलत वो नहीं, गलत है सर, गलत है, मगर इसीलिए गलत नहीं, नहीं है क्योंकि वो संविधान को अपने हाथ में ले लिया है सर, संविधान को अपने हाथ में ले लिया है, तो वो गलत कर रहा है तो वो करेगा तो सर ठीक है, और हम करें
तो इतना गुस्सा आप लोग का मतलब कि जायज है कि क्या है?
सर जायज गुस्सा है, आप देखो ना जायज गुस्सा है कि नहीं है। मेरिट अभ्यर्थी के साथ जो अन्याय हो रहा है सर, कुछ लड़के लोग बोल रहे हैं जो फैला लोग हैं, कुछ बोल रहे हैं कि हमारी सर जो नोटिफिकेशन हमारी चाची है तो हमारा क्या मौसी लगता है क्या नोटिफिकेशन?
हाँ,
हमारा क्या मौसी है क्या वो? हाँ?
चलिए, आप लगातार गुस्से में रहते हैं।
हाँ?
उस दिन भी आप मौजूद थे जिस दिन अनिल ने आत्मदाह की कोशिश करने की।
गुस्सा जायज है और कुछ प्रोटोकॉल ऐसा बात है कि अब हमारे जो विधानसभा के गेट की बात हो रही है, हम लोग
गेट पे पहुंचना बहुत बड़ा बात होता है। ये आप लोग
बड़ा बात नहीं, हम लोग के साथ चिराग पासवान साथ देने वाले हैं क्योंकि एक पढ़ा लिखा युवा है, बिहार के लिए एक आइकन है।
चिराग पासवान आपके साथ हैं,
हाँ बिल्कुल उस प्रोटोकॉल है, मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन उस दिन उनका साथ रहेगा। एक एट रैंडम
चिराग पासवान आपके साथ हैं।
सारे नेताओं से मैं एक बात और, सभी बिहार के सभी राजनीतिक दलों से ये आह्वान करता हूं, खुलकर साथ दीजिए सभी, चाहे राष्ट्रीय जनता दल हो, जनता दल यूनाइटेड हो, बीजेपी हो, जन अधिकार पार्टी हो, चाहे ये लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास हो या लोक जनशक्ति पार्टी हिंदुस्तान अवाम मोर्चा या वीआईपी पार्टी हो, सब लोग आए।
बिहार के कोई भी नेता युवा जो भी हो, जो पढ़ा लिखा है, वो नोटिफिकेशन समझता है और जो नोटिफिकेशन से खिलाफ जाएगा उस समय पढ़ा लिखा नेता नहीं, हम मेरा मानना है।
शिक्षा मंत्री जी,
और जो छात्र के साथ राजनीति करेगा वो आने वाला विधानसभा में खाई पर गिरेगा, ये लिख लीजिएगा।
चलिए, आप यानी आप कह रहे हैं कि चिराग, तेजस्वी सब लोग उस दिन पहुंचेंगे साथ, लेकिन पटना यूनिवर्सिटी के आप छात्र हैं, STET के साथ कैसे और साथ देंगे?
हाँ हाँ बिल्कुल, हमारे विकास ऐसा कि
एकदम खड़ा है। और मैं इसके साथ ये भी कहना चाह रहा हूँ कि जो बिहार का मुख्यमंत्री शिक्षा मंत्री है, वो शिक्षा मंत्री नहीं, वो निठल्ला मंत्री है।
मुख्यमंत्री मतलब कि जो शिक्षा मंत्री हैं, ऐसा क्यों कह रहे हैं?
शिक्षा मंत्री है, निठल्ला मंत्री है। उससे जब मिलने जाइएगा, अरे ये कैसे हो गया, हैं, हैं? अभी बेवकूफ, तुम नोटिफिकेशन जब एक जारी कर रहे हो सरकार द्वारा और तुम ही को नोटिफिकेशन समझ में नहीं आ रहा है।
मतलब आपको क्या लग रहा है ये लोग सही हैं?
हाँ एकदम सही है, हम पहुंचेंगे, हैं इनके साथ हैं, तभी तो आपके साथ हैं।
तो आप भी उस दिन पहुंचेंगे विधानसभा गेट पे? पूरा छात्र साथ है।
हाँ पूरा छात्र साथ है, पटना विश्वविद्यालय भी छात्र है और बड़ा मोर्चा बनेगा और ये लड़ाई को और तेज किया जाएगा। उनको बता दिया जाएगा कि रोजगार नहीं तो सरकार नहीं।
रोजगार के लिए एक संगठन बना है,
चलिए, रोजगार नहीं तो सरकार नहीं।
नहीं, इनको पद पर रहने का कोई अधिकार नहीं है। शिक्षा मंत्री जी को तत्काल इस्तीफा दे, दे, दे देना चाहिए, क्योंकि वो जब देखिए तब माननीय मुख्यमंत्री के पिछलग्गू बने रहते हैं। जहां मुख्यमंत्री जी जाते हैं, अभी कुछ दिन पहले।
कह रहे हैं कि रोजगार नहीं तो सरकार नहीं।
जी, रोजगार नहीं तो फिर सरकार क्यों? सरकार किस लिए? लोकतंत्र क्यों होता है? लोग का जान मारने के लिए होता है। हाँ, नोटिफिकेशन रद्द करके आप
चलिए, आप लोग STET में, हाँ
हम लोग पूरे बिहार सरकार को डलाने के लिए एक छात्र संगठन तैयार कर रहे हैं।
तो तमाम जो बहाली के लोग हैं।
तमाम पूरे बिहार के बताएंगे।
जितने भी अलग अलग बहाली के लोग हैं, STET हो, BSSC हो, सांख्यिकी सहायक हो, सारे लोग सब विधानसभा पहुंचेंगे, एक साथ पहुंचेंगे।
सब सब विधानसभा पहुंचेंगे,
देखते हैं कितना पुलिस है, सब सब देखते हैं कितना पुलिस है आपके पास, कितना पुलिस है।
वो RRB-NTPC हो, मुझे लग रहा है कि बिहार पटना हिलने वाला है क्योंकि सारे साथ आने वाले।
जी, जेल जेल भरो आंदोलन होगा, आत्मदान जेल
होगा आंदोलन।
चलिए तो विधानसभा शुरू होने वाला है और छात्रों ने साफ कह दिया, STET मेरिट अभ्यर्थी यहाँ पे थे लेकिन साथ में पटना यूनिवर्सिटी के छात्र भी मौजूद थे, साफ कह दिए हैं कि विधानसभा के गेट पे पहुंचेंगे, अगर बात नहीं रखी गई तो आत्मदाह सारे के सारे करेंगे।
भरो आंदोलन।
अब देखना यह है कि क्या पटना बिहार हिलता है छात्रों से या नहीं। तो बस Live Cities के साथ बने रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।